Welcome student, कैसे हैं आप सब। चलिए, हमारा जो चैप्टर चल रही है वो है एल्डिहाइड कीटोन तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल, जिसमें हमने बहुत सारे वीडियो क्लियर कर रखी है जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज का जो टॉपिक है वो है हैलोफार्म अभिक्रिया और मैनिश अभिक्रिया, है ना। ये दो अभिक्रिया हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो एक चीज़ आपको अच्छा समझा देता हूँ कि जो विविध अभिक्रियाएँ पढ़ रही है किसके अंदर पढ़ रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं एल्डिहाइड एवं कीटोन के रासायनिक अभिक्रियाएँ, जिसमें इसके जस्ट पीछे मैंने कैनिजारो अभिक्रिया भी पढ़ाई। ये जो वीडियो है वो बीएससी सेकेंड ईयर है, एमएससी है जी, और बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, है ना। तो सीधा हम लोग हैलोफार्म अभिक्रिया में चलते हैं, उसके बाद मैनिश अभिक्रिया में पढ़ेंगे। तो हैलोफार्म अभिक्रिया में एक्चुअली आपको एक चीज़ समझना है कि जो हैलोजन है उस हैलोजन का जुड़ना, ठीक है, है ना, एक कार्बन के और एक हाइड्रोजन के साथ, एक कार्बन और एक हाइड्रोजन, तभी हैलोफार्म बनता है। चाहे वो आयोडीन जुड़े, चाहे ब्रोमीन जुड़े, चाहे क्लोरीन जुड़े। आयोडीन जुड़ेगा तो आयोडोफार्म बनाएगा, ब्रोमीन जुड़ेगा तो ब्रोमोफार्म बनाएगा। ओके, तो इसलिए ये हो गया आपके पास हैलोजन। हैलोजन चार होते हैं, पता है आपको, चारों का नाम आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताइएगा जरूर, है ना। तो हैलोफार्म अभिक्रिया में डायरेक्टली हम लोग पॉइंट में चलते हैं कि जब एसिटल्डिहाइड या एसीटोन, दोनों बताऊंगा मैं, है ना, या यहाँ पर एल्कोहल का भी यूज़ करते हैं, या वो एल्कोहल बेस वाली बात अलग है, लेकिन हम लोग अभी पढ़ रहे हैं एसिटल्डिहाइड और कीटोन, है ना। तो जब एसिटल्डिहाइड या कीटोन अर्थात एसीटोन को सोडियम हाइपोहैलाइट, सोडियम के साथ क्या होना चाहिए, हैलोजन होना चाहिए, उसको बोलते हैं सोडियम हाइपोहैलाइट, या नॉर्मल भाषा में हम लोग कह देंगे नामिका के आधार पर, है ना, हैलोजन तथा क्षार का विलयन। ठीक है, तो क्या बोलेंगे कि जब एसिटल्डिहाइड एवं या एसीटोन को हैलोजन तथा क्षार विलयन के साथ गर्म किया जाए, गर्म किया जाए तो हैलोफार्म बनता है। क्या बनता है, हैलोफार्म। इसका मैं मैकेनिज्म एक बार और बता चुका हूँ कि इसमें ऑक्सीडेशन में एल्डिहाइड कीटोन का ऑक्सीडेशन हो, उसमें आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे। मैं ब्रोमीन बताया उसको, है ना, यहाँ पर आयोडीन बता रहा हूँ। ओके, उसको भी एक बार देख लीजिए उस वीडियो को भी, है ना, क्योंकि सेम सेम दोनों वीडियो है। ओके, चलिए, तो इसके बाद क्या बनता है, हैलोफार्म बनता है, ये हम आपको क्लियर कर देते हैं। अब यहाँ पर देखिए, ये एसिटल्डिहाइड ले लिया मैंने, है ना, एसिटल्डिहाइड, और इसके साथ हम लोग किसका यूज़ कर रहे हैं, आयोडीन का, है ना। और क्या होना चाहिए, आयोडीन क्या है, हैलोजन होना चाहिए। और क्या है, क्षारीय विलयन में क्या है अपने पास है, NaOH, sodium hydroxide. ठीक है, इसको गर्म करेंगे तो पहले तो मैं डायरेक्टली रिएक्शन करवा देता हूँ, लेकिन रिएक्शन जब कराता हूँ तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा, इसका बात मैं क्लियर कर देता हूँ, है ना। क्यों, क्योंकि आपको मैकेनिज्म समझ आएगा ना, तब ये समझ आएगा। ओके, तो एक्चुअली में ये जो एक कार्बन है वो कहता है आयोडीन के साथ जुड़कर क्या बनाता है, ये आयोडोफार्म बनाता है। ये सोडियम है, आयोडीन के साथ जुड़ता है, सोडियम आयोडाइड बनाता है। यहाँ पर OH है, हाइड्रोजन मिलता है, जल बनाता है। और जो सोडियम के साथ ये बचा हुआ जो भाग है, ये वाला भाग है, ये सोडियम फॉर्मेट बनाता है। ओके, तो अभी फटाफट मैं बना देता हूँ, ध्यान से देखिए ज़रूर, है ना।
कि यहाँ पर ये जो सी एस थ्री है, सी एस थ्री वो बनाता है क्या, इसमें से तीन हाइड्रोजन है अपने पास है, तीन हाइड्रोजन है ना अपने पास। अभी मैकेनिज्म समझाऊंगा, अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक है। लेकिन पेपर में आप मैकेनिज्म मत लिखना, पेपर में केवल यहाँ रिएक्शन बस लिखा जाता है। तो ये आपका क्या बनाता है, आयोडीन के साथ मिलकर बनाता है ये सी एच आई थ्री, इसको बोलते हैं हम लोग आयोडोफार्मा। क्या बोलते हैं, आयोडोफार्मा, आयोडोफार्मा। अब ये दो हाइड्रोजन कहाँ गया, ये दो हाइड्रोजन कहाँ गया, इसका दो हाइड्रोजन कहाँ गया, ये आपको समझना है मैकेनिज्म में, ठीक है। अब ये सी एच आई थ्री हो गया, ये क्लियर हो गया आपको, ओके। अब क्या बचे अपने पास है सी ओ एच, और ये ये अपने पास एक अम्लीय माध्यम की तरह देखिए H C H C O और एक ऑक्सीजन के साथ ये बनाता है आपका सोडियम का सोडियम फॉर्मेट, ओके। क्यों बना, मैकेनिज्म देखिएगा, है ना। अब बचा क्या हमारे पास, क्या है और और आगे हमारे पास क्या है, हमारे पास ये देखो बहुत सारे क्या है सी एस थ्री में से आ, हमारे पास अल्फ़ा हाइड्रोजन है, ओके। ये अल्फ़ा हाइड्रोजन है यहाँ पर, है ना, और ऑक्सीजन भी है। तो यहाँ पर एक्चुअली में जो बेस है, बेस से वहाँ से जो OH प्राप्त होता है और इसके जो हाइड्रोजन है ये आपको क्या बनाता है, ये आपको बनाता है जल, एच टू ओ। क्या बनाता है, एच टू ओ। ये सब आपको मैकेनिज्म में समझ आ जाएगा। और आपको शुरू में बताया था मैंने सोडियम आयोडाइड बनाएगा, ठीक है, आयोडीन के साथ कैसे बनाएगा सब, sodium iodine, sodium iodide, clear है। इसका हम लोग ये देखें तो कहाँ जाए, हाइड्रोजन की संख्या है ना, इधर हाइड्रोजन की संख्या अपने पास सोडियम की संख्या कितना है, दो इधर है ना, इधर तो हम लोग दो करेंगे तो सोडियम दो इधर हो जाएगा। आयोडीन की संख्या दो इधर है तो आयोडीन की संख्या इधर दो है, तो इसके लिए आयोडीन की संख्या एक और बढ़ाना पड़ेगा। आयोडीन संख्या एक है ना इधर, इधर क्या है दो है, तो एक और बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। और आयोडीन यहाँ पर और है, देखो तीन एक चार है, चार आयोडीन है, इधर कितना है दो है, तो दो दूने चार करेंगे तो हाँ चलिए भी चल जाएगा। लेकिन जब सोडियम बढ़ेगा तो आयोडीन की संख्या भी बढ़ेगी, सोडियम की संख्या दो इधर है ना, इधर सो, सोडियम की संख्या बढ़ाएंगे तो और बढ़ेगा, इसके आधार पर आयोडीन की संख्या बढ़ेगी। मतलब यहाँ पर हम लोग मान इसको तीन कर दें तो तीन दूने छः हो जाएगा, और ये ये कितना है तीन है, और इधर इधर और कितना हो जाएगा तीन, तीन दूने कितना हो जाएगा छः, ये भी छः हो जाएगा। सोडियम तीन इधर है, तीन और एक चार इधर है, तो सोडियम इधर चार कर देते हैं। अब हाइड्रोजन की संख्या भी बढ़ गई होगी, तो हाइड्रोजन की संख्या इधर चार है, हाइड्रोक्साइड है ना, और सी एस थ्री इधर है ही अपने पास तीन एक चार हाइड्रोजन, एक इधर हो गया एक, ये दो दो हो गया और दो दो चार, ये इसमें कुल मिला के तीन चार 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 आठ, आठ हाइड्रोजन है। इधर देखें तो एक दो तीन चार, चार बस है, आठ भी करना है इसको, तो क्या करेंगे तीन, तीन दूने छः और छः दो आठ, कंप्लीट। ये सब आप घर में बनाना है यार, ये सब रिएक्शन है ना। ओके, अब ये तो हैलोफार्म अभिक्रिया हो गया है ना। अब इसका हम लोग मैकेनिज्म देखते हैं। मैकेनिज्म में आपको समझ आएगा कि, कि किस तरह से यहाँ पर हैलोफार्म अभिक्रिया हुई है। चलिए, तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग, ये हम लोग लेते हैं एस्टेल्डिहाइड। क्या लिए हैं? एस्टेल्डिहाइड। ये एस्टेल्डिहाइड का आपको बात करना है, है ना। तो इस एस्टेल्डिहाइड में मैं हाइड्रोजन की तरफ लिख रहा हूँ, देखना ध्यान से ना, H C double bond O C H three. C H three को मैं कैसे लिख रहा हूँ देखो, सी एच टू और एच, एक हाइड्रोजन यहाँ पर मैं बाहर कर दिया, बाहर नहीं किया मतलब अलग से बॉन्ड बनाकर लिख दिया। ओके, इसका रिएक्शन हम लोग अगर सोडियम बेस से करते हैं, सोडियम अर्थात बेस क्षार से करते हैं। क्षार क्या करता है? ओ एच माइनस देता है, आपको पता है। और ये जो अल्फा हाइड्रोजन होता है वो अम्लीय प्रकृति का होता है, आपको पता है पहले से। अम्लीय प्रकृति का होता है मतलब ये वाला भाग इसको इलेक्ट्रॉन देकर अपने में मिला लेता है। क्यों? क्योंकि ओ एच माइनस है, इसके पास इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन देकर अपने में मिला लेता है। तो एक्चुअली में जो बनेगा वो क्या बनेगा, देखिए हमारे पास बनेगा H C double bond C H two minus. क्यों? क्योंकि जब ये हाइड्रोजन इसके पास जाता है तो इस बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाता है? कार्बन में चला जाता है, और ये क्या जाता है? माइनस चार्ज बनाता है। क्लियर है? अब अब इसी जगह पर हम लोग यूज़ करेंगे किसका? क्षार का। अच्छा, एक चीज़ और बताता हूँ कि हम हम आयोडीन का या हेलोजन का कितने बार, हम लोग आयोडीन का तीन बार यूज़ करेंगे और एन ए ओ एच का चार बार यूज़ करेंगे, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर N A N A O H का यूज़ कर लिए एक बार, है ना, ठीक है, चार बार यूज़ करेंगे। अब देखो यहाँ पर हमने आपको हेलोजन का यूज़ करना है। हेलोजन क्या आता है? एक्स टू अर्थात आई टू, आई टू लिख देता हूँ यहाँ पर मैं, आई टू, दो जने आई आई, ठीक है, दोनों के बीच मतलब ऐसा आई टू है, आई टू है, तो इसको एक आई की इधर, एक आई की इधर, दोनों बॉन्डिंग में जोड़ देते हैं। चलिए, अब ये पोलर होता है, ध्रुवीय होता है, तो एक आंशिक रूप से प्लस आयन, एक आंशिक रूप से क्या बनाएगा? माइनस आयन बनाएगा। अब यहाँ पर देखो, यहाँ ये माइनस आयन है, तो एक्चुअली में होगा क्या, होगा क्या, ये अपना इलेक्ट्रॉन देगा इस वाले को, एक्स आई प्लस वाले को, प्लस वाले को देगा ना, ठीक है, और इसके साथ जुड़ेगा। बात समझ रहे हैं आपको कि ये ये इलेक्ट्रॉन देगा, कार्बन है आयोडीन को, और इसके साथ ये आयोडीन जुड़ जाएगा, और ये आई माइनस है, ये आई माइनस है, ये हो जाएगा बाहर। अब ये चीज़ आपको यहाँ पर मैं समझाता हूँ कि एन ए आई क्यों बना। ये इसलिए बना क्योंकि यहाँ पर आई माइनस निकला और हमारे पास यहाँ पर एन ए प्लस था, तो यही बनकर आपका बना है एन ए ओ एच। बात समझ आइए आपको। यहाँ पर मैंने जल बनाया था, जल बनाया था, यहाँ देखो ओ एच और एच, ये बन गया आपका जल। क्लियर है, ये दोनों भी बनेगा, धीरज धरिए, है ना। चलिए अब यहाँ पर आगे चलते हैं। अब इस जगह, इस जगह जब ये क्रिया हुआ है तब क्या बना होगा, इस जगह क्या बना होगा, ये बना है आपका एच सी double bond O है ना, सी एच टू और आई, आई जुड़ गया, ठीक है, इसका आई जुड़ गया। अब यही सिचुएशन को मैं एक बार और करता हूँ, सेम सेम सिचुएशन है ना। अगर मैं सेम रिएक्शन यही और करता हूँ कि फिर एक बार मैं एन ओ एच लूँगा, ठीक है, फिर एक बार आई लूँगा, फिर वही रिएक्शन होते जाएगी, है ना। ऐसे ऐसे करते करते तो थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है, लेकिन ध्यान से देखिएगा तो बहुत ज़्यादा समझ आएगा आपको। हमको ये प्राप्त हुआ है। यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं एन ए ओ एच का। एन ए ओ एच में, एन ओ एच में क्या निकलता है, ओ एच माइनस, और हमारे पास सी एच टू है, सी एच टू है, याद रखिएगा। चलिए H C double bond O C H two है, वहाँ से हाइड्रोजन लेगा, यहाँ देखो सेम सिचुएशन वही, वहाँ से हाइड्रोजन लेगा, हाइड्रोजन लेगा और ये बनाएगा ओ एच, जल के रूप में निकल गया बाहर। तो क्या बचा अपने पास, हमारे पास क्या बचा, हमारे पास यहाँ पर सी एच टू था, उसमें से एक हाइड्रोजन निकल गया, सॉरी सी एच थ्री था, सी एच टू और एक एच ना, तो इसमें से एक हाइड्रोजन निकल गया, तो क्या बचा, सी एच टू बचा। क्लियर है, सिचुएशन आपको समझ आ रही है। तो ये सिचुएशन में क्या होता है कि H C double bond O, ये ये आपका सी एच, एक हाइड्रोजन तो निकल गया, आई, और ये आपका माइनस चार्ज के साथ रहेगा, आपको पता है। अब यही हम लोग फिर क्या लेंगे, X sorry I, I plus और ये माइनस, फिर ये अपना इलेक्ट्रॉन देगा और क्या बनाएगा ये H C double bond O C H, एक आई पहले था, एक आई और हो गया, तो ये हो गया आपका आई टू। क्या हो गया, आई टू। क्लियर हो गया, समझ आया आपको। तो एक बार और हमने एच ले लिया, एक बार ले लिया, दो बार ले लिया, ठीक है, हेलोजन को एक बार ले लिया, दो बार ले लिया, क्लियर है। सेम सिचुएशन, इसको मैं एक ही बार में समझा सकता था दो बार करके फटाक से, क्योंकि एन ओ एच को दो बार लेंगे क्योंकि एक हाइड्रोजन और बचा हुआ है। चलिए तो अब फिर क्या लेंगे, एन ओ एच। अब क्या होगा, अब यहाँ पर सिचुएशन देखिए कि H C double one O, यहाँ से हाइड्रोजन बाहर हो जाएगा और ये हो जाएगा सी आई टू, ये हो जाएगा आपका माइनस के चार्ज आ जाएगा आयोडीन में, है ना। और एन ओ एच में से ओ एच था ना, ये ओ एच किसको ले लेगा, हाइड्रोजन को ले लेगा, इसलिए क्या बनेगा, हाइड्रोजन अब पूरा ख़त्म हो गया। अब अब क्या लेना है, आई आई, ठीक है, और आई मिस यू भी होता है इसका मतलब है ना, okay, I miss you to all, Tanuja, Sushmita, Ritu, Lakesh, Aditya, Rohan तो नहीं होता है अभी, है ना, गीतांजलि, ऑल ऑफ यू। तो यहाँ पर यहाँ से क्या होता है कि आ, फिर ये आपको क्या मिलेगा, ये प्लस चार्ज यहाँ जाएगा जाएगा सीधी बात, तो क्या बनेगा H C double bond O C I three. यहाँ देखिए ध्यान से आप, ये बन गया सी आई थ्री। क्लियर है, ये आपको समझ आ रहा है, सी आई थ्री ये बन गया ना आपको। अब यही से सिचुएशन देखिए, मैंने एन ओ एच को एक बार यूज़ किया, दो बार यूज़ किया, तीन बार यूज़ किया, एक बार और बचा है, है ना। हेलोजन को कितने बार यूज़ किया, एक बार यूज़ किया, दो बार यूज़ किया, तीन बार यूज़ किया, उसका काम खत्म, हेलोजन का काम खत्म, ठीक है, है ना। सॉरी यहाँ पर नहीं दिख रहा होगा तो यहाँ फिर एक बार बताता हूँ। ये हो गया वही आई प्लस आई प्लस, फिर लिए हम लोग इसमें ये प्लस आई है, ये जाएगा कहाँ, यहाँ से देख लो सी एच आई टू था, एन ओ एच क्षार लिए, क्षार में से ओ एच, ओ एच के साथ क्रिया करेगा, हाइड्रोजन के साथ क्रिया करेगा, हाइड्रोजन को ले लेगा, है ना, इलेक्ट्रॉन देकर, तो यहाँ पर ये माइनस चार्ज आएगा, माइनस चार्ज आएगा तो आई सी आई टू बस बचेगा, सी आई टू बचेगा। तो यहाँ पर फिर हम लोग हेलोजन का यूज़ किए, हेलोजन में प्लस आयन है, प्लस ले लिए हैं इसके साथ, तो ये जुड़ गया I three हो गया ये, और हाइड्रोजन गायब हो गया उधर का हाइड्रोजन, ठीक है, I three हो गया, ये हो गया, इतना हुआ है ना। अब हमने तीन बार हाइड्रोजन ले लिया और चार बार ओ एन ओ एच लेना है बोला था ना मैंने, तो तीन बार तो एन ओ एच ले गए, अब एक एन ओ एच और लेते हैं एक बार, ये आपका माइनस चार्ज है, ओ एच माइनस चार्ज रहेगा ना कि नहीं रहेगा, क्लियर है। अब यहाँ पर एक सिचुएशन देखिएगा ध्यान से, हमारे पास ये जो आयोडीन है, आयोडीन है यहाँ पर, यह ओ एच है अपने पास ना, पहले तो बात करते हैं O H, O H minus charge, minus charge कहाँ अटैक करेगा, प्लस में अटैक करेगा, तो ये अटैक करेगा तो ये अपना I three है वो निकल जाएगा, ठीक है, अपना इलेक्ट्रॉन लेकर माइनस चार्ज के रूप में। कैसे निकलेगा देखो, यहाँ लिख देता हूँ मैं, आ, पहले इसको लिख देता हूँ जी, एच सी और डबल बॉन्ड ओ, और इसके साथ ये जो ओ एच है जाकर अटैक किया है ना, तो ये ओ एच आएगा इसका, क्लियर है, ओ एच आएगा ना, ठीक है। और ये सी आई थ्री, ये आपका C I three minus charge के रूप में बाहर निकल जाएगा, क्लियर है, माइनस चार्ज के रूप में बाहर निकल जाएगा। अब अब लास्ट सिचुएशन देखिए, अब होता क्या है कि हमारे पास जो एन ए है ना, एन ए है, इसका यूज़ करना है ना, ये बनाना है कि नहीं बनाना है, रुकिए आगे बताऊंगा मैं, है ना। तो ये ये माइनस चार्ज है और ये ऑक्सीजन के साथ एक जुड़ा हुआ क्या है, हाइड्रोजन प्लस आयन के रूप में, और ऑक्सीजन माइनस होता है, तो ये लेता है किसको, हाइड्रोजन को, और ये बनाता है आपका C I sorry C H C hydrogen लिया ना, और ये I three, ये बन गया आपका आइडोफार्म कंप्लीट, ठीक है। और अब क्या बचा अपने पास है, H C double bond O और ये बचा ओ, और यही प्लस सॉरी माइनस चार्ज होगी ना, क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन है, इलेक्ट्रॉन देकर निकल गया अपना, तो माइनस चार्ज हो गया, ऑक्सीजन माइनस हो गया, इसका अंत क्या जुड़ेगा, सोडियम, ये सोडियम फॉर्मेट बनाया, ठीक है। तो ये सोडियम फॉर्मेट बना दिया, क्लियर हो गया। तो यही सिचुएशन आपको शुरू में बता देता हूँ। देखो यहाँ पर ये आयोडीन सॉरी आयोडोफार्म बना है, यहाँ पर सोडियम फार्मेट बना हुआ है, यहाँ पर जल बना हुआ है, यहाँ पर सोडियम आयोडाइड बना हुआ है। ये है आपका हैलोफार्म अभिक्रिया। इस अभिक्रिया, इस वीडियो को एक बार देखिए और एक बार मैं ऑक्सीडेशन में भी इसी चीज़ को बताया उसको भी देखिए, बार बार आपको देखिए समझ आ जाएगा। मैं हो सकता है तो एन ए एच को एक बार यूज़ कर देता यहाँ पर डायरेक्टली और दो हाइड्रोजन बाहर निकाल देता, एक एक हाइड्रोजन करके निकाल रहा हूँ ना, एक एक हाइड्रोजन को एक साथ दिखा रहा हूँ ना, सॉरी अलग अलग करके लिखा रहा हूँ, एक हाइड्रोजन को फिर निकाला, फिर दो एन ए एच करके एक दो एक एक बार में फटाक से निकाल देता, लेकिन नहीं। ओके चलिए, तो ये हो गया हेलोज हैलोफार्मा अभिक्रिया। ओके, उसके बाद आपका सेकंड नंबर में आता है आपका, वो है आपका मैनिस अभिक्रिया। कौन सा अभिक्रिया? मैनिस अभिक्रिया। मैनिस अभिक्रिया। विविध अभिक्रियाएं, बहुत सारे अभिक्रियाएं आएंगे, लेकिन मैनिस अभिक्रिया हम लोग चलते हैं। क्लियर है। अब मैनिस अभिक्रिया होता क्या है, इसमें ही बहुत सारे सिचुएशन होते हैं। तो मैं पहले बताता हूँ कि जब एसिटोफिनोन है, एसिटोफिनोन मतलब क्या होता है अपने पास, C six H five C O C H three, acetone है ना ये एसीटोन। अच्छा हैलोफार्म मैंने ना एसीटोन बता एसीटोन बताऊंगा सो बत, बोला था, लेकिन यहाँ पर बहुत टाइम हो जाएगा। आप बनाकर देखिए घर में, यहाँ पर सी एच थ्री है ना, तो यहाँ पर आप सी एच थ्री डालिएगा, इसमें से एक अल्फा, यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन को निकालते जाइएगा, ठीक है। तो ये हो गया मैंने अभिक्रिया में एसिटोफिनोन है, इस एसिटोफिनोन को हम लोग फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है, फॉर्मेल्डिहाइड और अमोनिया एन एच थ्री। यहाँ पर एक चीज़ और बताता हूँ कि यहाँ पर प्राथमिक और द्वितीयक एमीन का भी यूज़ करते हैं, जैसे कि N H R two R dash या आर ऐसे करके, ठीक है, ये एमीन का भी यूज़ करते हैं, लेकिन मैं नॉर्मल अमोनिया का यूज़ करूँगा, ठीक है ना, ओके। लेकिन हर जगह हर यूट्यूब में आपको देखो देखने को मिलेगा मिलेगा ये प्राथमिक एमीन या द्वितीयक एमीन मिलेगा आपको, ठीक है। लेकिन हम लोग एन एच में थ्री बनाएंगे, ओके। अब यहाँ से हम लोग क्लियर करेंगे, देखिए होता क्या है, ये ये जो एस्टोफिनॉल है उसका सी एच थ्री मतलब कार्बन से पहला नंबर का जुड़ा हुआ जो कार्बन है वो अल्फा कार्बन है, अल्फा कार्बन से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन कौन है, अल्फा हाइड्रोजन है, ये तो आपको पता है। तो ये अल्फा हाइड्रोजन का जो हाइड्रोजन है, ठीक है, और जो एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड में क्या होता है, सी डबल बॉन्ड ओ रहता है ना, इस ओ को यहाँ लिख देता हूँ मैं, यहाँ पर सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, मतलब यहाँ से अपने आ, हमको मिल जाएगा क्या, आ, इसको मैं नीचे लिखूंगा ज़्यादा बेटर रहेगा क्या, नहीं ऊपर नहीं चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो ये H C O H, H C H O रहता है, इसको ओ को यहाँ पर ऊपर डबल बॉन्ड के साथ लिखता हूँ क्योंकि रियल स्ट्रक्चर यही है इसका। और N H three, N H three में क्या होता है, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, और यहाँ पर दो लोन, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये होता क्या है कि यहाँ का हाइड्रोजन, यहाँ का ऑक्सीजन और यहाँ से एक हाइड्रोजन, ठीक है, वो निकल के बनाता है जल। क्या बनाता है, जल। अब क्या बचा देखो ध्यान से, हमारे पास जो जो बचा है उसको लिख दीजिए, फटाक से बन जाएगा। C six H five C O, ये होएगा आपका C H two, C H two जी, एक हाइड्रोजन निकला तो, और यहाँ पर क्या बचा है सी एच टू, क्योंकि ऑक्सीजन तो निकल गया, तो ये हो गया आपका सी एच टू। और इधर क्या बचा है, तीन तीन हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन निकला तो N H two, N H two, एकदम सिंपल भाषा में, ठीक है ना। और ये आपका बन गया, क्लियर हो गया है ना। इसको मैनिस बेस कहते हैं, क्या बोलते हैं, मैनिस बेस, क्योंकि वैज्ञानिक ने अपने नाम पर रख दिया मैनिस बेस। ये हो गया आपका मैनिस अभिक्रिया। कौन सा अभिक्रिया, मैं इसका मैकेनिज्म बता सकता हूँ, ओके, अगर टाइम है तो, है ना। अब यहाँ पर इसका मैकेनिज्म तो बहुत सारे स्टेप्स में होते हैं, तो सो ध्यान से देखिएगा, आपको अच्छा समझ आ जाएगा। रिएक्शन में क्या लिखना है, एस्टोफिनोन है फॉर्मेल्डिहाइड और अमोनिया के साथ संघनित होकर वो बनाता है आपका बीटा कीटोन। बीटा कीटोन मतलब कैसे, बीटा कीटोन मतलब कैसे, देखिए कि हमारे पास इस कार्बन से जुड़ा हुआ, इस कार्बन से जुड़ा हुआ पहला कार्बन कौन सा कार्बन है आपका, आ, ये आ, आपका अल्फा कार्बन है और ये बीटा कार्बन है। इधर एन एच टू से देखेंगे तो ये पहला आपका अल्फा कार्बन है, ये क्या है, बीटा कार्बन, और बीटा कार्बन के साथ क्या है, कार्बोनिल जुड़ा हुआ है, तो ये बीटा कीटोन है अपने पास, क्या है, बीटा कीटोन, ओके। हाँ, तो इस तरह से ये मैनिस अभिक्रिया है। अब इसका मैकेनिज्म में चलते हैं, थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप में चलेंगे। चलो स्टेप नंबर फर्स्ट हम लेते हैं H C H O, H C H O, ये अपने पास है फॉर्मेल्डिहाइड, है ना। और हमारे पास क्या है, N H three, N H three मतलब एक हाइड्रोजन उधर, एक हाइड्रोजन उधर, एक हाइड्रोजन। यहाँ पर अधिकतर आर आर वाला यूज़ करते हैं ना, प्राथमिक द्वितीयक के मीन मैंने बताया था आपको, है ना। अब यहाँ पर इसका लोन पेयर इसके पास, तो शुरुआत कहाँ से करते हैं, शुरुआत आपका यही से होगा, सीधी बात कि लोन पेयर है वो कहाँ जाएगा, सीधा सीधा सी बात यह है कि वो कार्बन क्या है अपने पास प्लस चार्ज है आंशिक रूप से। आपको पता होगा कि कोई भी हमारे पास कार्बन समूह होता है आंशिक रूप से कार्बन ऑक्सीजन है माइनस एन होता है, कार्बन प्लस एन होता है। मतलब यहाँ इलेक्ट्रॉन किसको देने की कोशिश करेगा, ये इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करेगा किसको, कार्बन को। क्लियर है, किसको देने की कोशिश करेगा ये, कार्बन को। अब कार्बन को जब देगा तब होगा क्या, यहाँ वन टू थ्री फोर चार बॉन्ड तो क्लियर कर चुका है पहले इस कार्बन, लेकिन जब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन दिया जाता है तो ये क्या करता है, इसका जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ पर शिफ्ट होगा। ये कौन सा चार्ज बनेगा, पूर्ण रूप से अब माइनस चार्ज बनेगा। पहले जो माइनस चार्ज लिखा था वो आंशिक रूप से ना, अब पूर्ण माइनस चार्ज बनाएगा। पूर्ण माइनस चार्ज बनाएगा तो कैसे जुड़ेगा ये, ये जुड़ेगा आपके पास एच सी। अब ऑक्सीजन को मैं ऊपर में लिख दे रहा हूँ, ठीक है, नीचे में क्योंकि नीचे आ, क्योंकि हम लोग हम लोग चलो नीचे में लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। ऑक्सीजन ये माइनस चार्ज के साथ है ना, और हमारे पास एक हाइड्रोजन यहाँ पर था, एक हाइड्रोजन यहाँ पर था, क्लियर है, और एक ऑक्सीजन यहाँ पर था, ये तो क्लियर हो गया। अब ये जो एन एच एन एच थ्री है, ये जो एन एच थ्री है ना, ये एन एच थ्री कैसे करेगा, इसका जुड़ेगा ना, क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन दिया है, ठीक है। तो एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, ये और ये माइनस चार्ज है, ये आपको पता है। अब इस जगह आप क्या हो सकते हैं, देखिए ध्यान से, इस जगह क्या होने की संभावना हो सकती है, क्योंकि आपको एक चीज़ पता है कि ये जो नाइट्रोजन है तीन बॉन्ड अधिकतर क्लियर करता है, ठीक है, और चार बॉन्ड भी करता है, एन एच अमोनिया बनाएंगे तो एन एच फोर बनाएंगे तो, लेकिन यहाँ पर ये माइनस चार्ज है, इसके कारण इसका जो ये जो प्लस चार्ज वाले जो हाइड्रोजन है वो यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। यहाँ पर जो शिफ्ट हो जाएगा तो ये क्या बनेगा आपका, ये बनेगा आपका एच सी एच और एन एच टू, क्योंकि नाइट्रोजन कितना बॉन्ड क्लियर करेगा, तीन बॉन्ड क्लियर करेगा, ओके। और यहाँ पर बन जाएगा ये ओ एच, ये आपका हो गया स्टेप नंबर फर्स्ट, है ना। अब ये जो हमारे पास स्टेप नंबर जो फर्स्ट है वो तो समझ आ गया आपके पास, है ना। अब स्टेप नंबर टू में होता क्या है, ये ले लिए हम लोग अमोनिया इसका, अब इसके बारी, ठीक है ना, ये हमारे पास है, ये आपका C six H five C double bond O ऊपर लिख देता हूँ और सी एच थ्री। तो सी एच थ्री को मैं सी एच टू और हाइड्रोजन को बाहर करता हूँ, एक हाइड्रोजन को ऐसे ऐसे करके कर देता हूँ, क्लियर है। और ये जो क्रिया होती है वो आपको पता है, ये जो क्रिया है है ना, और वो किसके उपस्थिति में होगा, आ, किसी बेस की उपस्थिति में। और बेस में क्या होता है अपने पास, बेस क्या देता है, ओ एच माइनस देता है, ओ एच क्या देता है, माइनस देता है। ये आपको पहले से पता होना चाहिए, ओ एच माइनस देता है, है ना। तो ये हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन देगा और हाइड्रोजन को अपने में खींच लेगा, तो क्या बचेगा अपने पास, सी एच टू। और इस हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन है वो किसकी ओर, कार्बन की ओर शिफ्ट हो जाएगा, कार्बन की ओर शिफ्ट हो जाएगा। तब क्या होगा, ये ये हो जाएगा आपका C six H five C double bond O C H two minus. क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये अपना इलेक्ट्रॉन, ये बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन इसकी ओर खींच लिया गया है। क्लियर है? ये हो गया आपका दूसरा स्टेप। अब तीसरे स्टेप में करना क्या है, तीसरे स्टेप में अपने को जोड़ना है। एक चीज़ और बताता हूँ आपको कि हमारे पास ये OH बचा हुआ है ना, ये OH है वो माइनस चार्ज है, और माइनस चार्ज है वो आपका क्या बनाता है, अधिकतर जल बनाता है। तो मैंने शुरू में आपको बताया था यहाँ पर जल बनाया है, बनाया कि नहीं बनाया है, यही यही यूज़ होता है, यही OH है। कहाँ है यार हमारे पास OH है, ये वाला OH। ठीक है, चलो तीसरा स्टेप, तीसरे स्टेप में क्या होता है ध्यान से देखिए। तीसरे स्टेप में स्टेप में हमारे पास ये है, इसको लिख देता हूँ मैं C six H five C double bond O C H two, clear है, माइनस चार्ज के साथ। और हमारे पास जो पहले स्टेप में बना था वो वाला भाग यहाँ पास है, ये क्या है अपने पास है H C N H two H O H. Actually में ओ एच को ऊपर लिखा जाता है, याद रखिएगा, है ना। ये सब आप संरचना में आप लोग पढ़े होंगे ग्यारहवीं क्लास में, है ना, लेकिन यहाँ पर अभी मायने नहीं रखता ये सब ऊपर नीचे कौन किसको रखा जाता है। ओके, अब यहाँ पर होता क्या है, ये हमारे पास माइनस चार्ज है, ये आंशिक रूप से कौन सा रहेगा, प्लस चार्ज रहेगा। तो यहाँ ये यहाँ अटैक करेगा ना, ये सीधा अटैक करेगा, अटैक करेगा तो देखिए यहाँ पर ध्यान से, ये बनाएगा आपका C six C six H five, ये तो क्लियर हो गया आपको, है ना। और सी डबल बॉन्ड ओ, ये भी क्लियर हो गया आपके पास। ये क्या है अपने पास, ये अपने पास है C H two, C H two. और यहाँ से जब ये जुड़ता है, ठीक है ना, यहाँ से जुड़ता है तो एक चीज़ आपको क्लियर कर, कर लेना है कि हमारे पास जो एन एच टू है वो तो सही रहेगा ही रहेगा। जब यहाँ से जुड़े, क्योंकि सबसे दुर्बल बॉन्ड ये वाला है, क्लियर है, एन एच टू वाला बॉन्ड को नहीं तोड़ देना है, ये ओ एच वाला है ये वाला, क्योंकि ये ही जल बनाता है, आपको पता है ना, ठीक है। जब ये जुड़ता है तो ये वाला जो बॉन्ड है ओ एच माइनस है वो बाहर होता है, क्लियर है। और ये सी सिक्स एच फाइव, तो अब बचा क्या, C six H five, C six H five, C double bond O, C H two, और इसके पास बचा सी एच एच, मतलब सी एच टू और एन एच टू, क्लियर हो गया। और यही चीज़ हमने यहाँ पर लिखा है, क्लियर है, C six H five C O C H two C H two N H two, यही मैनिश बेस है, ये आपका मैनिश अभिक्रिया ये। लेकिन आपको मैकेनिज्म नहीं लिखना है, केवल इतना रिएक्शन लिखना है, क्लियर, ओके।
आगे का रिएक्शन आता है वो फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से क्रिया, जो एल्डिहाइड और कीटोन है उसका फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से क्रिया, PCl5 से क्रिया। ये आप अभिक्रिया आप लोग घर में अच्छा से क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, है ना। हमारा जो।